Hello everyone, welcome back to my channel SUSHMITA SV. मैं सुष्मिता और आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ English की second book footprint without feet की सेकेंड Chapter the thief story. जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, तो आज हम पढ़ने वाले हैं the thief story. ठीक है, ये जो स्टोरी है बहुत सुंदर स्टोरी है और इस चैप्टर में हम देखेंगे कि लाइक एजुकेशन कितना ज़रूरी होता है। किसी भी इंसान के लिए एजुकेशन बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो ये जो चैप्टर है हमारा the thief story, यहाँ पे जो है हम जनरली दो कैरेक्टर देखने वाले हैं। ठीक है, एक है अनिल और दूसरा है हरि सिंह। ठीक है, तो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि जिन्होंने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आ रही है, मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं, तो आप मेरे, अ, लाइक वीडियोस को लाइक ज़रूर करें एंड अपने दोस्तों के बीच ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ठीक है, तो हम स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर को। तो आप चैप्टर पे शुरू से लेके एंड तक बने रहे ताकि आपको चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आए। ठीक है, तो the thief story जो है इसमें हम जनरली दो कैरेक्टर देखने वाले हैं, एक है अनिल और दूसरा है हरि सिंह। यहाँ अनिल जो है ना वो एक 25 टू 26 ईयर का एक लड़का है और हरि सिंह जो है वो है चोर। ठीक है, वो एक क्या है, चोर है। तो आइए बढ़ते हैं हम स्टोरी के तरफ, स्टोरी को शुरू करते हैं। ठीक है, ठीक है, यहाँ पे देखिए बोल रहा है I was still a thief when I met Anil and though only 15 I was an experienced and fairly successful hand. तो यहाँ पे जो है ना हरि सिंह अपनी कहानी खुद बता रहे हैं। वो क्या बोल रहे हैं कि मैं चोर ही था जब मैं अनिल से मिला और उस वक्त मैं सिर्फ 15 साल का था। उस वक्त हरि सिंह जो है चोर जो थे वो सिर्फ कितने साल के थे, 15 साल के थे और मैं बहुत एक्सपीरियंस था चोरी करने में, मतलब वो अच्छा खासा चोर था। ठीक है, Anil was watching a wrestling match when I approached him. He was about 25, a tall, lean fellow. तो जब वो अनिल से मिला था तो अनिल कुश्ती का मैच देख रहा था। ठीक है, और उस वक्त वह क्या था, 25 क्या था वो? 25 साल का था, लंबा था, ए टॉल लीन फेलो, पतला सा था, and he looked easy going, और वो सीधा साधा सा था। वो कैसा दिखने में था? सीधा साधा था। Kind and simple enough for my purpose, ठीक है, वो एक काइंड था, मतलब लाइक काइंड, दयालु हार्टेड था, और हरी सिंह के पर्पस के लिए क्या था? सही था। उसको ऐसा लग रहा था मेरे पर्पस के लिए ये बिल्कुल सही है। क्या चीज़ का पर्पस? तो हरी सिंह क्या है? एक चोर है। तो जो चोरी का उसका जो पर्पस है, चोर क्या सोचता है, कहाँ से मैं चोरी करूँ, कहाँ पे मैं मतलब क्या बोलूँ मैं, डाका डालूँ। तो उस तरीके से वो उसके पर्पस के लिए अनिल जो है बिल्कुल उसको सही लग रहा था, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, I had not had much luck of late and though I might be able to get into the young man's confidence, ठीक है, कि लाइक हरी सिंह यहाँ पे क्या कहता है कि काफ़ी समय से मैं कोई चोरी कर नहीं पा रहा था, और उसको अनिल को देखकर ही ऐसा लगा कि ये लड़का काफ़ी सीधा सा है, इसको तो मैं अपनी बातों में फंसा ही लूँगा, ठीक है। उसको ऐसा लगता है बहुत, उसका लक जो है ऐसा लगता है मैं like I might be able to get into the young man's confidence, मैं इसका तो जीत ही लूँगा, इसका जो लाइक विश्वास जीत लूँगा, इतना कॉन्फिडेंस था। तो हरी सिंह जो है अनिल के पास जाता है और कहता है, you look a bit of a wrestler yourself, I said, a little flattery helps in making friends. यहाँ पे अब हरी सिंह अनिल के पास जाता है और कहता है तुम खुद भी तो पहलवान जैसे ही लग रहे हो, ठीक है। और वो क्या कहता है, थोड़ी सी चापलूसी यहाँ पे बोल रहा है, a little flattery helps in making friends, यहाँ पे थोड़ी सी चापलूसी करने से दोस्त बन जाते हैं, मतलब वो उसकी चापलूसी कर रहा था, दोस्ती बनाने की कोशिश कर रहा था, ठीक है। So do you, he replied, which put me off for a moment because at that time I was rather thin. तो यहाँ पे क्या होता है, लाइक अनिल अब उसको रिप्लाई करता है कि तुम भी ऐसे ही लगते हो। उसने कहा, कहा आप तो एकदम लाइक रेसलर की तरह लगते हो। तो रिप्लाई में अनिल ने क्या कहा, तुम भी ऐसे ही लगते हो। और वे कहते हैं, लेकिन लाइक वो कह रहे हैं, हरी सिंह कह रहे हैं कि जैसे ही अनिल ने मुझे बोला मुझे काफ़ी हँसी आ रही थी, क्योंकि तब तो मैं बहुत पतला था, वो काफ़ी ज़्यादा थिन थे, ठीक है। यहाँ पे देखिए रेदर थिन, ठीक है। Well, I said modestly, I do wrestle a bit, what's your name? ठीक है, अब यहाँ पे क्या हुआ, बट फिर भी मैंने वहाँ पे क्या किया, शर्माया नहीं और कहा हाँ कभी कभी रेसलर मैं भी, रेसलिंग मैं भी कर लेता हूँ। वो क्या कहता है कि हाँ हाँ कभी कभी मैं भी रेसलिंग कर लेता हूँ। अब अनिल उससे उसका नाम पूछता है, व्हाट्स योर नेम, यहाँ पे अनिल बोलता है, ठीक है। तो यहाँ पे हरी सिंह क्या बोलता है, देखो हरी सिंह आई लाइड, हरी सिंह बताता है और वहाँ पे उसने क्या बोला, यहाँ पे उसने झूठ बोला। जो यहाँ पे चोर है उसका नाम अन, लाइक हरी सिंह नहीं था, लेकिन यहाँ पे उसने क्या किया, झूठ बोला, ठीक है। I took a new name, एक second, I took a new name every month, मैं हर महीने एक नया नाम लेता हूँ। That kept me ahead of the police and my former employees, ठीक है। ये पे क्या बोल रहा है कि मैं तो हर महीने नया नाम लेता हूँ, क्योंकि ये इससे क्या होता है, वो पुलिस से भी बच लेता है और मेरे जो पुराने एम्प्लॉयज़ है, एम्प्लॉय मीन्स क्या, जिसके यहाँ उसने पहले चोरी की है, उससे भी वो बच लेता है, ठीक है। After this introduction, Anil talked about the well-oiled wrestlers who were grunting, lifting and throwing each other about. ठीक है, और इस जान पहचान के बाद उन लोगों ने रेसलर के बारे में बात करी, ठीक है, जो उठा उठा के एक दूसरे को क्या कर रहे थे, फेंक रहे थे, ठीक है। I did not have much to say, Anil walked away, I followed casually. ठीक है, उसको लाइक हरी सिंह को ज़्यादा कुछ पता नहीं था इसके बारे में। I did not have much to say, उसको ज़्यादा कुछ इसके बारे में पता नहीं था, फिर भी वो अनिल और वो बातें कर रहे थे। और अब वो जो रेसलिंग का जो मैच चल रहा था वो ख़त्म हो जाता है और अन-, अब जो है अनिल वहाँ से चला जाता है, जाने लगता है। Anil walked away, I followed casually, और वो हरी सिंह जो है उसका पीछा करता है, ठीक है, वो उसके पीछे पीछे जाता है। तो हेलो अगेन ही सेड, तो अनिल ने कहा फिर से hello, he said. I gave him my most appealing smile, I want to work for you I said, but I can't pay you. ठीक है, यहाँ पे देखिए वो हरी सिंह जाता है अनिल के पीछे पीछे और वो उसका पीछा करता है और जा तो अनिल ने कहा हेलो, तो वो जो है हरी सिंह ने क्या किया, उसको बहुत प्यारी वाली एक स्माइल दी अनिल को। और मैंने उसको कहा, लाइक यहाँ पे देखिए जो हरी सिंह है वो उसको कहते हैं कि तुम्हारे लिए मुझे काम करना है। I said I want to work for you, मैं तुम्हारे लिए काम करना चाहता हूँ। तो उसने क्या कहा, but I can't pay you. Anil ने कहा, क्या कहा, इतने में अनिल ने रिप्लाई किया कि मैं तुम्हें पैसे नहीं दे सकता। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। देखिए स्टोरी अभी तक में क्या हुआ, अभी तक में स्टोरी यही हुई कि अनिल जो है एक 25 साल का लड़का है और हरी सिंह जो है एक चोर है, वो 15 साल का है। तो हरी सिंह जो है यहाँ पे क्या करता है, अनिल से मिलता है, वो भी कहाँ पे, जहाँ पे रेसलिंग का मैच हो रहा होता है, पहलवानों का जो मैच होता है वहाँ पे मिलता है। और अनिल को देखकर वो सोचता है ये काफ़ी सीधा साधा बंदा है जो कि मेरे पर्पस के लिए बिल्कुल सही है, और वो अनिल से बात करने की कोशिश करता है। ठीक है, और फिर उसको हाई हेलो होता है। यहाँ तक हम लोगों ने ये सारी चीज़ देखी। उसके बाद हरी सिंह ने कहा अनिल को कि मैं आपके लिए काम करना चाहता हूँ, बट अनिल ने कहा कि मैं आपको, मैं तुम्हें पैसे नहीं दे सकता। I thought that over for a minute. उसके बाद हरी सिंह जो है एक मिनट के लिए सोचा। Perhaps I had misjudged my man. I asked can you feed me. उसके बाद वो सोचता है मैंने गलत डिसीज़न ले लिया। जब ये बोलता है ना अनिल कि मैं तुम्हें पैसे नहीं दे सकता, तब वो सोचता है कि मैंने मिसजज मतलब जज करने में भूल कर दिया यहाँ पे। ठीक है, then I asked can you feed me. फिर से उसने तो फिर उसने पूछा क्या तुम मुझे खाना खिला सकते हो। तो फिर अनिल क्या कहता है, कैन यू कुक. तो उसने अनिल ने क्या कहा, क्या तुम खाना बना सकते हो। तो I can cook, I lied again. तो हरी सिंह फिर क्या कहता है कि हाँ हाँ मैं खाना बना सकता हूँ। और फिर उसने झूठ बोल दिया। हरी सिंह को खाना बनाना भी नहीं आता, लेकिन वो फिर से उसने झूठ बोल दिया। If you can cook then maybe I can feed. तो यहाँ पे अनिल क्या कहता है कि अगर तुम खाना बना लेते हो तो मैं तुम्हें खाना खिला दूंगा। ठीक है, ऐसा उसने कहा, अनिल ने कहा। He took me to his room over the, एक second, over the Jamuna sweet shop.
And told me I could sleep on the balcony. यहाँ पे क्या हुआ कि अब दोनों घर की तरफ जाते हैं और अनिल का एक कमरे का उसका किराए का घर है, वो एक किराए के घर में रहता है, वो जमुना स्वीट के ऊपर था अनिल का घर, ठीक है। और अनिल उसको घर में लाकर कहता है हरि सिंह को कि तुम बालकनी में सो सकते हो, ठीक है, सो जाना तुम बालकनी में, तुम सो सकते हो। बट यहाँ पे देखिए, but the meal I could I cooked that night must have been terrible because Anil gave it to a stray dog and told me to be off. ठीक है, बट हरी सिंह ने क्या किया था, यहाँ पे झूठ बोला था कि उसे खाना बनाना आता है, लेकिन उस रात जब उसने खाना बनाई, उसको तो खाना बनाना नहीं आता था, तो उस रात जब वो उसने खाना बनाया वो काफ़ी भयानक था, काफ़ी टेरिबल था, बहुत भयानक गंदा सा था। और अनिल ने इसीलिए क्या किया, वो खाया नहीं, वो गली के कुत्तों को खिला दिया उसको। और अनिल ने कहा उसे कि जाओ यहाँ से, took off, to be off. Anil ने क्या कहा उसे कि तुम अब जाओ यहाँ से, ठीक है। But I just hang around smiling in my most appealing way and he could not help laughing. ठीक है, फिर वो क्या कहता है, हरी सिंह क्या कहता है, जब हरी सिंह को अनिल कहा कि यहाँ से जाओ, ठीक है, तो वहाँ पे हरी सिंह ने क्या कहा, वो वहीं पे खड़ा रहा और उसने जो है उसे देखकर एक बहुत प्यारी सी स्माइल दी और अनिल को भी उसे देखकर दया आ गई कि एक छोटा सा बच्चा है पंद्रह साल का, और उसे भी, अनिल को भी हंसी आ गई, ठीक है। Later he patted me on the head and said never mind, he had teach me to cook. ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ कि बाद में फिर उसने मेरे सिर, सिर को क्या किया, later he patted me on the head, उसने उस हरी सिंह के सिर को क्या किया, सहलाया और कहा कि कोई बात नहीं, मैं तुमको क्या करूँगा, खाना बनाना सिखा दूंगा, ठीक है, कोई बात नहीं है, मैं तुम्हें खाना बनाना सिखा दूंगा। He also taught me to write my name and said he would soon teach me to write whole sentences and to add numbers. ठीक है, उन, उसने, अनिल ने क्या कहा कि कोई बात नहीं, ठीक है, मैं तुम्हें तुम्हारा नाम लिखना भी सिखा दूंगा, खाना बनाना भी सिखा दूंगा, पूरा सेंटेंस लिखना बता दूंगा और ऐड करना, लाइक नंबर को ऐड करना भी सिखा दूंगा, ठीक है।
I was grateful. I knew that once I could write like an educated man, there would be no limit to would, uh, what I could achieve. तो यहाँ पे हरी सिंह जो है, हरी सिंह बहुत ग्रेटफुल हुआ, ठीक है, कि लाइक जब उसने कहा कि मैं तुम्हें सेंटेंस भी लिखना सिखा दूंगा और सब कुछ सिखा दूंगा, तो हरी सिंह को पता था कि अगर वो पढ़ना लिखना सीख जाएगा तो एक पढ़े लिखे आदमी की तरह उसकी कोई लिमिट नहीं रहेगी फिर वो, ठीक है, और वो जो चाहेगा वो अचीव कर सकता। वो क्या बोलता है कि एक पढ़े लिखे आदमी की तरह तो मेरी कोई लिमिट नहीं रहेगी और मैं जो चाहूँगा अचीव कर सकता हूँ। तो हरी सिंह को मतलब एजुकेशन की वैल्यू पता थी, ठीक है। तो अनिल के लिए क्या था, लाइक हरी सिंह के लिए क्या था, अनिल के लिए काम करना बहुत अच्छा था। I it was quite pleasant working for Anil. तो हरी सिंह के लिए अनिल का काम करना बहुत अच्छा था, ठीक है। I made the tea in the morning, यहाँ पे देखिए, I made the tea in the morning and then would take my time buying the day's supplies, usually making a profit of about a rupee a day. तो यहाँ पे क्या था, वो सुबह चाय बनाता था, मैं सुबह चाय बनाता था और दोपहर को क्या करता था, दोपहर को घर का राशन पानी खरीदने के लिए जाता था। और कभी-कभी जो राशन से जो पैसा बचता था ना, उसमें से एक रुपये वो अपने पास रख लेता था, जो भी बचता था। I think he knew I made a little money this way but he did not seem to mind. उसे मुझे लगता था, अनिल यहाँ पे हरी सिंह बोल रहा है कि मुझे लगता है अनिल को पता था कि जो एक रुपये बचता था वो मैं अपने पास रखता था, बट उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, अनिल को कोई फ़र्क नहीं पड़ता था उससे, वो माइंड नहीं करता था, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम। आगे क्या है, Anil made money by fits and starts, he would borrow one week, lend the next. Anil जो था, अब उसके बारे में देखिए ये बताता है कि अनिल कभी-कभी कमाता था, कभी-कभी नहीं कमाता था, कोई रेगुलर उसकी जॉब नहीं थी अनिल की, ठीक है। वो एक हफ्ते उधार मांगता था और दूसरे हफ्ते में उस उधार को देता था, चुका देता था उसको, ठीक है। He kept worrying about his next cheque but as soon as it arrived he would go out and celebrate, ठीक है। हमेशा डरता रहता था मेरा चेक कब आएगा, मतलब वो कहता था मेरा चेक कब आएगा, बट जैसे ही चेक आता था, पैसा आता था, वो बाहर जाकर मस्ती करता था, पैसे उड़ाता था अपने दोस्तों के साथ, बाहर जाता था, सेलिब्रेट करता था। एक पच्चीस साल के लड़के से आप क्या ही उम्मीद कर सकते हो, मस्ती करता था, बाहर चला जाता था, घूमता था, ठीक है, अपने दोस्तों के साथ। वो मतलब वेटिंग में रहता था कि मेरा चेक कब आएगा, चेक कब आएगा। जैसे ही आता था वो उस पैसे को जा कर के बाहर खर्चा करके आ जाता था, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, it seems he wrote for magazines, ठीक है, a queer way to make a living. वो ऐसा कहता है कि मुझे ऐसा लगता है कि अनिल मैगजीन के लिए लिखता है। किसको ल-, ऐसा लगता है? हरि सिंह को, ठीक है। हरि सिंह को लगता है कि लाइक मतलब वो उसको देखता था ना, अनिल को नोटिस करता था, तो उसको ऐसा लगता था कि वो मैगजीन लिखता है अनिल, ठीक है। One evening he came home with a small bundle of notes, saying he had just sold a book to a publisher. At night I saw him tuck the money under the mattress. ठीक है, तो एक रात को जब अनिल घर आया तो उसके हाथों में नोटों का बंडल था और उसने मुझसे कहा, कौन कह रहा है? हरि सिंह। उसने मुझसे कहा अभी अभी मैंने पब्लिशर को एक बुक बेची है, ठीक है, और लाइक बेची, और रात को मैंने देखा, मतलब हरि सिंह देख रहा है कि रात को मैंने देखा पब्लिक लाइक कि उसने छुपा के कुछ जो भी पैसा वो लाया था वो उसने छुपा के रख दिया मैट्रेस के नीचे, गद्दे के नीचे उसने, अनिल ने छुपा करके वो पैसा रख दिया। I had been working for Anil almost a month and apart from cheating on the shopping had not done anything in my lean line of work. ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हरि सिंह ही बोल रहा है कि वो मैट्रेस के नीचे पैसा छुपा के रख दिया। अब हरि सिंह बोल रहा है कि मुझे अनिल के लिए काम करते हुए एक महीना हो चुका था। शॉपिंग में जो एक रुपये रख, रख, रख लेता था वो, उसके अलावा उसने कभी भी कुछ भी नहीं लिया, हरी मतलब अनिल का कुछ भी नहीं लिया, ठीक है, मतलब उसने अपना काम नहीं किया, वो तो एक चोर था ना, लेकिन वो शॉपिंग से जो एक रुपये बचता था बस वो रखता था, उसके अलावा उसने कभी भी एक भी पैसा अनिल का नहीं चुराया था। I had every opportunity for doing so. Anil had given me a key to the door and I could come and go as I pleased. He was the most trusting person I had ever met. तो यहाँ पे देखिए ऐसा नहीं था कि मेरे पास अपॉर्चुनिटी नहीं थी, मेरे पास बहुत अपॉर्चुनिटी थी कुछ ना कुछ चुराने की, लेकिन अनिल ने मुझे क्या किया था, अपने घर की चाबी भी दी है और मैं अपनी मर्जी से बाहर आ जा सकता हूँ। उसने मुझ पे क्या किया, भरोसा किया, तब तो उसको घर का चाबी दिया ना, उसने विश्वास किया है। और And that is why it was so difficult to rob him. Anil जो है उस पर इतना विश्वास करता था, इसीलिए उसके लाइक उसके घर में चोरी करना उसके लिए क्या था, मुश्किल था। कौन कहता है? हरी सिंह कहता है, ठीक है। It's easy to rob a greedy man. जो लालची आदमी है ना, उसके घर में चोरी करना क्या है, आसान होता है। Because he can afford to be robbed, क्योंकि वो लालची आदमी होता है, उसके घर में तो ऐसा ही होना चाहिए, उसके घर में चोरी करना कोई बड़ी बात नहीं है, उसके घर में चोरी करना आसान है। But it's difficult, but it's difficult to rob a careless man. But जो केयरलेस मैन होते हैं ना, जो ध्यान नहीं देते हैं, उसके घर में चोरी करना आसान नहीं होता है। Sometimes he does not even notice is been robbed and that takes all the pleasure out of the work. वो क्या कह रहा है हरी सिंह कि जो केयरलेस इंसान है उसके घर में चोरी करने में मुझे मज़ा नहीं आता है। कि लाइक अगर मैं किसी केयरले केयरलेस इंसान के घर में चोरी करूँ और उसको पता ही ना चले तो उससे मज़ा ही नहीं आता मुझे चोरी करने में। तो सबसे ज़्यादा इजी होता है ग्रीडी पीपल के घर में चोरी करने का, जो लालची लोग होते हैं उसके घर में चोरी करने का, ठीक है। जो केयरलेस है उसके घर में चोरी करके कोई मज़ा नहीं आता है। Well it's time I did some real work. तो वो क्या बोलता है कि बहुत समय हो गया मैंने कोई असली काम नहीं करा है। I told my self, उसने अपने आप से कहा, ठीक है, मैंने खुद को कहा, I told my self, मैंने खुद को कहा। यहाँ कौन कह रहा है? हरी सिंह कह रहा है, ठीक है। I am out of practice, और मैं प्रैक्टिस से बाहर होता जा रहा हूँ, ठीक है। And if I don't take the money he will only waste it on his friends, after all he does not even pay me. तो यहाँ पे हरी सिंह क्या कह रहा है, और अगर मैं मनी नहीं लूँगा तो ये अपने दोस्तों में उड़ा देगा मनी, और ये मुझे पैसे देता भी तो नहीं है। वो ऐसे अपने मन में सोच रहा है। कौन सोच रहा है? हरी सिंह सोच रहा है। अब वो पैसे देख करके उसको लालच आ गया, क्योंकि अनिल जो है पैसे लेकर के आया था, वो पब्लिशर को बुक बेचा था, उसे पैसे मिले थे और उसने उसे गद्दे के नीचे रखा था। तो ये देख करके अब जो है हरी सिंह को लालच आ गया उस पैसे पर, ठीक है। अब आगे देखते आइए। अनिल वॉज अस्लीप, अनिल सो रहा है, ठीक है। अनिल क्या कर रहा है अभी? सो रहा है। A beam of moonlight stepped over the balcony and fell on the bed.
अंडरलाइन करते हुए जा रही हूँ, ठीक है। A beam of moonlight stepped over the balcony and fell on the bed. ठीक है, अनिल सो रहा है और हल्की सी चाँद की जो रोशनी है वो बालकनी में से होता हुआ आ रहा था, बेड तक आ रहा था। ठीक है, I sat up on the floor considering the situation. तो जो बेड था उस पर भी रोशनी आ रही थी, बालकनी से होती हुई वो आ रही थी और उसका जो बेड था उस पर वो रोशनी आ रहा था। तो वो बालकनी के डोर पे ही बैठ जाता है और अपने दिमाग में सिचुएशन को सोचते हुए, वो सोचते हुए वहाँ पे बालकनी की जो डोर है उस पर वो बैठ के लाइक वो सिचुएशन को सोचता है। If I took the money I could catch the ten thirty express to Lucknow. वो क्या सोचता है अपने दिमाग में कि अगर मैं मनी लूँ, ले लेता हूँ तो मैं रात के साढ़े दस बजे के ट्रेन से लखनऊ, मैं लखनऊ का साढ़े दस का ट्रेन पकड़ सकता हूँ। Slipping out of the blanket I crept up to the bed. Anil was sleeping peacefully. अब देखिए क्या होता है, वो अपने ब्लैंकेट से, मैं अपने ब्लैंकेट से बाहर गया, वो पेट के बल रेंग कर गया अनिल के बेड के पास। ठीक है, क्रेप्ट, क्रेप्ट अप मीन्स रेंग करके, मतलब पेट के बल चल चल के वो अनिल के पास गया। Anil was sleeping peacefully. Anil जो है बहुत शांति से क्या कर रहा था, सो रहा था, पीसफुली सो रहा था। ठीक है, his face was clear and unlined. उसकी फेस एकदम क्लियर थी, अनलिन्ड थी, मतलब झुरिया वुरिया कुछ भी नहीं पड़ी हुई थी। Even I had more marks on my face though mine were mostly scars. यहाँ पे हरी सिंह क्या कह रहा है कि अनिल के पास, वो बेड के पास जाता है तो वो अनिल को देखता है कि अनिल जो है बहुत पीसफुली सो रहा है। अनिल के फेस पे बिल्कुल भी दाग नहीं है, मार्क्स नहीं है, बट इसके फेस में जो है बहुत सारा मार्क्स तो नहीं है बट स्कार्स है, मतलब जैसे चोर लोग पकड़ते हैं, चोरों को तो पीटा जाता है ना, तो उस तरीके से उस पे लाइक माँ उसके फेस पे स्कार्स हैं। My hand slide under the mattress searching for the notes. ठीक है, उसने क्या किया, उसके हैंड्स जो है लाइक हरी सिंह के हैंड जो है वो मैट्रेस के अंदर धीरे धीरे वो गद्दे के नीचे वो सरका कर अपने हाथ को ले गया। ठीक है, सर्चिंग फॉर द नोट, और नोट को ढूंढता है वो। ठीक है, when I found them I drew them out without a sound. ठीक है, जब वो ढूंढता है और वो उसको निकालता है। Anil sighed in his sleep and turn on his side towards me. इतने में अनिल क्या करता है, अनिल जहाँ से मतलब हरी सिंह पैसे निकाल रहा है जिस तरफ से, उसी तरफ अनिल जो है वो मुंह करके सो जाता है। I was startled and quickly crawled out of the room. वो क्या करता है, बहुत डर जाता है और वो रेंगते हुए रूम से बाहर निकल गया। कौन बाहर निकल गया? Hari Singh. I was startled, मैं बहुत डर जाता हूँ और quickly crawled out of the room, वो रेंग करके बाहर से मैं मतलब रूम के बाहर जाता हूँ। अब आगे देखते हैं। When I was on the road I began to run. ठीक है, यहाँ पे देखिए पैसे तो वो ले लिया, ठीक है, और वो बहुत डर गया और रेंग करके बाहर निकल गया। वो रास्ते में भागते हुए जा रहा होता है। कौन? Hari Singh. I had the notes at my waist held there by the string of my pyjamas. वो रास्ते में भागता हुआ जा रहा होता है और जो पैसे थे ना वो उसके कमर पे थे। कमर पे जो कमर रस्सी होती है उस पे उसको उसने बाँध रखी थी, ठीक है, पैजामा के नाड़े के साथ उसने पैसे को भी रखा था, ठीक है। I slowed down to a walk and counted the notes, six hundred rupees in fifties. I could live like an oil rich Arab for a week और टू। यहाँ पे क्या होता है, थोड़ा वो धीरे धीरे चलने लगता है, ठीक है। हरी सिंह क्या करता है, थोड़ा धीरे धीरे चलने लगता है और वो धीरे धीरे चलते हुए क्या करने लगता है, नोट गिनने लगता है, पैसे गिनने लगता है जो छः सौ रुपये थे उसके पास और पचास पचास के नोट थे, ठीक है। तो वो क्या बोलता है कि इतने पैसे में तो जैसे सेठ लोग रहते हैं मैं वैसे रह सकता हूँ, दो हफ्ते तक तो चल ही जाएगा इस पैसे से, वो सोचता है ऐसा, ठीक है। देखिए कैसे वो यहाँ से पैसे चुराता है, अनिल सोया हुआ है, ठीक है। आगे देखिए, When I reached the station, I did not stop at the ticket office. I had never bought a ticket in my life, but dashed straight to the platform. अब देखो यहाँ पे, जब मैं स्टेशन पहुँचता हूँ तो मैं टिकट काउंटर पे नहीं रुकता। जनरली हम लोग क्या करते हैं भाई, भले इंसान हम लोग टिकट लेके ही जाते हैं, पुलिस पकड़ लेंगे तो भाई डंडे मारेंगे रास्ते में, हमें निकाल देंगे, हमसे पैसे लेंगे, तो हम स्टेशन जाते हैं टिकट काटते हैं। लेकिन ये तो रहा चोर, तो वो बोल रहा है जब मैं स्टेशन पहुंचा मैं टिकट काउंटर पे नहीं रुका, मैं कभी टिकट खरीदता ही नहीं हूँ, मैं भागता हुआ सीधे प्लेटफॉर्म की तरफ गया जहाँ पे ट्रेन क्या होगी, बोर्ड होगी, ठीक है।
नखल sorry Lucknow Express, the Lucknow Express was just moving out. ठीक है, लखनऊ एक्सप्रेस चल के जा रही थी, मतलब चल रही थी वो। ठीक है, the train had still to pick up speed and I should have been able to jump into one of the carriage carriages, but I hesitated for some reason I can't explain and I lost the chance to get away. यहाँ पे देखिए लखनऊ एक्सप्रेस जो थी ना वो अभी स्पीड पकड़ी नहीं थी, वो अभी बहुत आराम से थी और उस ट्रेन में वो जा सकता था, मैं जाकर सीट पे बैठ सकता था, बट मैं डर गया और किसी चीज़ ने मुझे रोक लिया। ये कौन कह रहा है? हरी सिंह कह रहा है, किसी चीज़ ने मुझे रोक लिया। ठीक है, और ट्रेन निकल जाती। इसी तरीके से ट्रेन क्या हो गई, निकल गई। And I lost the chance to get away, और वो जाने का उसका चांस जो है वो चला जाता है। ठीक है, when the train had gone I found myself standing alone on the deserted platform. जब ट्रेन चली गई तो हरी सिंह अपने आप को क्या पाता है, अकेला पाता है। ठीक है, वो देखता है कि मैं यहाँ स्टेशन पे अकेला हूँ, एकदम सुनसान। I had no idea where to spend the night, और मेरे पास कोई आइडिया नहीं कि मैं अब कहाँ रात बिताऊँ। और यहाँ पे देखिए, I had no friends believing that friends were more trouble than help. यहाँ पे जो है उसको कोई आइडिया नहीं था कि वो रात कहाँ पे बिताएगा, वो अपनी रात कहाँ पे स्पेंड करेगा। वो थोड़ा सा डरा हुआ था क्योंकि एक पंद्रह साल का वो बच्चा था। ठीक है, और वो बोलता है मेरा कोई दोस्त नहीं है, और उसे ऐसा लगता है कि दोस्त जो है बनाना भी मुसीबत है। ठीक है, यहाँ पे वो क्या बोल रहा है, I had no idea where to spend the night, I had no friends believing that friends were more trouble than help, and I did not want to make anyone curious by staying at one of the small hotels near the station. यहाँ पे वो क्या बोल रहा है कि जब ट्रेन चली गई तो वो सोचने लगा मैं रात कहाँ पे बिताऊँ, उसको डर लग रहा था, उसका कोई दोस्त भी नहीं है और उसको ऐसा लगता है कि दोस्त मुसीबत मुसीबतें ही लाते हैं। और यहाँ मेरे यहाँ भी उसका ये भी मन नहीं था कि वो होटल में जाकर रुके, क्योंकि एक पंद्रह साल का बच्चा अगर होटल में अकेले रहेगा तो क्या होगा, लोग पूछेंगे ना कि पंद्रह साल का बच्चा भाई होटल में क्यों है। The only person I knew really well was the man I had robbed. यहाँ पे बोल रहा है एक ही आदमी है जिसे मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ, वो अब लाइक वही वो आदमी है जिसके घर में मैंने चोरी किया है, चोरी करके मैं आया हूँ। ठीक है, उसी आदमी को वो बहुत अच्छे से जानता। I walked slowly through the bazaar, और वो धीरे धीरे बाजार से निकलता है। I in my short career as a thief I had made a study of man's faces when they had lost their goods. और यहाँ पे वो क्या बोलता है कि यहाँ पे तो सबसे पहले वो स्टेशन से बाज़ार की तरफ निकलता है और वो चलते हुए मतलब कहता है कि जो थीफ का जो मेरा शॉर्ट कैरियर है, ये जो पंद्रह साल का बच्चा है उसका जो शॉर्ट सा कैरियर है, यहाँ पे मैंने लोगों के चेहरे को पढ़ना सीख लिया है। ठीक है, लोगों के चेहरे को पढ़ना सीख लिया है जब वो अपना कोई कीमती चीज़ खोता है। ठीक है, when they had lost their goods, जब वो कोई अपनी कीमती चीज़ खोता है तो उनका चेहरा कैसा होता है, तो वो ठीक है ना, मतलब वो जानता है। ठीक है, मतलब लाइक अगर कोई किसी चीज़ को खोता है तो उसका एक अलग फीलिंग होता है ना। अगर कोई किसी के पैसे चोरी हो जाती है, मूड क्या होता है उसका, तो उसको चोरी कर करके और पंद्रह साल के करियर में एक्सपीरियंस हो गया था कि जब वो लाइक कोई भी इंसान अपनी कीमती चीज़ खोता है तो उसके चेहरे पे क्या भाव होता है, मैं देख चुका हूँ। ठीक है, ये कौन कह रहा है? ये हरी सिंह कह रहा है। ठीक है, the greedy man showed fear. जो ग्रीडी मैन होते हैं, जो लालची मैन होते हैं, आदमी होते हैं, उसे क्या होता है? डर होता है। For the rich man showed anger. जो रिच मैन होते हैं, जो मतलब अमीर होते हैं, उनके मन में क्या होता है? गुस्सा आता है उसको। ठीक है, गुस्सा आने लगते हैं, मेरे पैसे चोरी हो गए। The poor man showed acceptance. और जो गरीब आदमी है वो एक्सेप्ट कर लेता है। ठीक है, बट I knew, यहाँ पे देखो, but I knew that Anil's face when he discovered the theft would show only a touch of sadness, not for the loss of money but for the loss of trust. तो वो बोलता है कि मुझे पता है अनिल के फेस का एक्स, लाइक एक्सप्रेशन क्या होगा जब उसे पता चलेगा मैंने पैसे चुरा लिए हैं, और उसके शकल पे एक दुख आएगा। क्या आएगा? सैडनेस आएगा, पैसे के लॉस होने के लिए नहीं कि पैसा खो गया है, बट विश्वासघात के लिए आएगा। किस लिए आएगा? ट्रस्ट के लिए। अनिल जो इतना ट्रस्ट करता था, मतलब हरी सिंह को इतना ट्रस्ट करके वो लाया था, इस चीज़ का उसको दुख होगा कि मैंने उस पर इतना ज़्यादा ट्रस्ट किया। ठीक है, I found myself in the maidan and sat down on a bench. The night was chilly, it was early November. तो अब जो है हरी सिंह जो है वो क्या देखता है कि अब वो एक मैदान में आ जाता है और वहाँ एक बेंच लगी थी, वो वहाँ बैठ जाता है। और रात उस वक्त कैसी थी, बहुत ठंडी थी। द नाइट वॉज चिली, बहुत ज़्यादा ठंडी हो चुकी थी क्योंकि ये नवंबर की बात है। इट वॉज अर्ली नवंबर। उस वक्त सोचिए जबकि ये कहानी है, जबकि ये स्टोरी है, उस वक्त नवंबर में बहुत ज़्यादा ठंडा होता था। अभी तो ठंड बहुत कम हो गया है, ठीक है, लेकिन उस वक्त नवंबर में बहुत ज़्यादा ठंडा होता था। And a little drizzle added to my discomfort, ठीक है, हल्की हल्की बारिश की बूंदें जो है वो गिर रही थी, ठीक है, और उसको एक ही वो परेशान था हरी सिंह ऐसे ही, और ऊपर से उसको ये परे और भी परेशान कर रही थी। Soon it was raining quite heavily, और जल्द ही क्या हो जाती है, बहुत ज़ोरों की बारिश शुरू हो जाती है। My shirt and pyjama stuck to my skin and a cold wind blew the rain across my face. अब उसका जो कपड़ा है गीला होकर उसकी बॉडी से चिपक जाता है और फेस पे बारिश की बूंदें आ जाती है उसकी, ठीक है। I went back to the bazaar and sat down in the shelter of the clock tower. The clock showed midnight. I felt for the notes. The, uh, they were damp from the rain. यहाँ पे क्या हो जाता है, बारिश शुरू हो जाती है और उसके कपड़े क्या हो जाते थे, गीले हो गए थे और बॉडी से वो चिपक कर फेस पे बारिश की बूंदें आ रही थी। यहाँ पे देखिए, मैं बाज़ार वापस आ गया और घंटा घर के नीचे वहाँ पे बैठ गया, ठीक है। I went back to the bazaar, मैं बाज़ार से वापस आ गया और वहाँ पे घंटा घर के नीचे जो है बैठ गया। अभी रात के कितने बज रहे थे, बारह बज चुके थे। मैंने नोट को छूकर, मतलब वो नोट को देखा, छुआ, वो क्या हो गए थे, भींग गए थे, भींग गए, गीले हो गए थे, जो कि बारिश से, क्योंकि बारिश हुई थी, उसका तो पूरा पजामा और कपड़ा भींग गया था, तो नोट भी भींग गए थे। अनिल्स मनी, वो बोलता है ये अनिल का पैसा है। In the morning he would probably have given me two or three rupees to go to the cinema, but now I had it all. ये बोलता है कि हो सकता है कि अगर मैंने ये ना चुराया होता तो सुबह मुझे दो तीन रुपए अनिल क्या करता, देता और कहता जाओ सिनेमा देख कर आओ। But now I had it all, but अब तो ये पूरे पैसे मेरे पास है, ठीक है, ये बोल रहा है। I could not cook his meal, run to the bazaar or learn to write whole sentences any more. अब वो क्या बोलता है, अब तो मेरे पास सारे पैसे हैं तो अब तो मैं उसके लिए खाना नहीं बना पाऊँगा। वो मन में सोच रहा है मैं बाज़ार जाकर उसके लिए चीज़ें नहीं खरीद पाऊँगा और ना ही अब मैं कभी पूरा सेंटेंस लिखना सीख पाऊँगा, ठीक है।
यहाँ तक देखिए, ठीक है। ऐसा कौन सोच रहा है? हरी सिंह सोच रहा है। I had forgotten about them in the excitement of the thief. Whole sentences I knew could one day bring me more than a few hundred rupees. यहाँ पे अब वो सोचने लग जाता है, अब उसके दिमाग में जो है वो आने लगता है कि अब तो मैं क्या हो गया, बाज़ार जाकर उसके लिए खाना भी नहीं बना, मतलब सब्जी भी लेकर के नहीं आ पाऊँगा, ना ही मैं कभी पूरा सेंटेंस लिखना सीख पाऊँगा। तभी लेकिन उसको ऐसा लगता है कि उसने गलती की है। तो चोरी की एक्साइटमेंट में वो सोचता है कि चोरी की एक्साइटमेंट में मैंने तो क्या किया, पढ़ने लिखने के बारे में तो मैं भूल ही गया। अब मुझे समझ में आया कि मैं अगर पढ़ लाइक पढ़ना लिखना सीख जाऊंगा, सेंटेंस लिखना सीख जाऊंगा, तो मैं ये सौ रुपीज़ से बहुत ज़्यादा आगे जाकर कमा सकता हूँ, लाइक ऐसे सौ के बहुत सारे नोट्स कमा सकता हूँ। उसको धीरे धीरे अब एहसास हो रहा था कि उसने जो किया वो गलत किया। It was a simple matter to steal and sometimes just as simple to be caught. तो चोरी करना तो बहुत आसान है और चोरी करके पकड़ा जाना भी आसान है, ठीक है। But to be a really big man, a clever and respected man was something else. But वो क्या बोल रहा है कि अगर दुनिया में बहुत बड़ा आदमी बनना है और एक समझदार, चालाक, रिस्पेक्टेड आदमी बनना बहुत बड़ी बात होती है। चोरी करना तो बहुत आसान होता है, चोरी करके पकड़े जाना भी बहुत आसान होता है, लेकिन एक रिस्पेक्टेड मैन बनना, एक बड़ा आदमी बनना बहुत अलग बात होती है, बड़ी बात होती है। I should go back to Anil, I told myself, if only to learn to read and write. अब वो तभी वो अपने आप को खुद से वो कहता है कि मुझे अनिल के पास वापस जाना चाहिए, सिर्फ क्या पढ़ने के लिए ही सही, मुझे वापस जाना चाहिए, ठीक है। I hurried back to the room, एक सेकेंड यहाँ पे देखिए, I hurried back to the room feeling very nervous, for it is much easier to steal something than the return it एक अनडिक्टेटेड। तो वो क्या करता है, रूम की तरफ जाता है, घर की तरफ, रूम की तरफ गया और काफ़ी उसको डर लग रहा था। वो सोचता है बहुत आसान होता है चोरी कर लेना रेदर देन चोरी की गई चीज़ को वापस रखना। चोरी करना तो बहुत ईजी है, आप चोरी करके निकल गए, लेकिन उसी पैसे को जब आपको रखना है तो वो बहुत मुश्किल है। I open the door quietly then stood in the doorway in clouded moonlight. ठीक है, यहाँ पे वो क्या करता है, वो धीरे से दरवाज़ा खोलता है, हल्के से, ठीक है, और दरवाजे के पास लाइक वो धीरे से दरवाज़ा खोला यहाँ पे, then stood in the doorway, और दरवाजे पे खड़ा रहा, इन क्लाउडेड मूनलाइट, सॉरी वो धीरे से दरवाज़ा खोल करके दरवाजे के पास खड़ा रहा। देन चांद की जो रोशनी है ना वो अंदर कमरे में आ रही थी उस वक्त भी, ठीक है। Then Anil was still asleep, Anil अभी भी सो रहा था। I crept to the head of the bed and my hand came up with the notes, ठीक है। और वो क्या किया, बेड के पास गया और उसने क्या किया, नोट को वापस वहाँ पे रख दिया। और तभी जो है I felt his breath on my hand, तभी उसने अनिल की जो ब्रीथ है, अनिल की जो सांस है उसको अपने हाथों पे महसूस किया। I remained still for a minute, और वहाँ पे वो एक मिनट तक के लिए रुक गया। Then my hand found the edge of the mattress and slipped, slipped under it with the notes, और मैंने मैट्रेस के नीचे क्या कर दिया, उसने नोट को छुपा दिया, रख दिया जैसे था, ठीक है, उसी तरीके से। I awoke late next morning to find that Anil had already made the tea. अगले दिन जो है सुबह वो बहुत देर से उठा, कौन, चोर हरि सिंह, और मैंने देखा कि अनिल मेरे लिए चाय बना चुका था उस वक्त तक, ठीक है। He stretched out his hand towards me, और वो जैसे उसके पास जाता है तो वो अनिल क्या करता है, उसकी तरफ हाथ बढ़ाता है और उसके हाथों में क्या करता है, there was a fifty rupee note between his finger, और उसके फिंगर हाथ में क्या होता है, फिफ्टी रुपीज़ का एक नोट होता है। My heart sank, I thought I had been discovered, ठीक है, उसका दिल एकदम बैठ गया था और उसको ऐसा लग रहा था कि अनिल ने मुझे पकड़ लिया, ठीक है। I made some money yesterday, he explained, now you will be paid regularly. But Anil ने क्या कहा, मैंने कल कुछ पैसे कमाया था, अब तुम्हें रोज़ मैं पे करूँगा, ठीक है। माई स्पिरिट्स रोज़, मतलब उसकी आत्मा क्या हुई, यहाँ पे चोर हरि सिंह क्या करा, माई स्पिरिट्स रोज़, मेरी आत्मा खुश हो गई। But when I took the notes I saw it was still wet from the night's rain. जैसे ही मैंने वो नोट पकड़ा, मैंने देखा वो अभी भी क्या थे, गीले थे। क्या थे वो, गीले थे। एंड फिर अनिल कहता है, today we will start writing sentence, he said. Anil क्या कहता है कि आज हम सेंटेंस लिखना सीखेंगे। He knew but neither his lips nor his eyes showed anything. क्या था, अनिल को पता था, अनिल सब कुछ जान चुका था कि उसके पैसे जो है हरी सिंह ने चुराया है, फिर उसने रख दिया है, लेकिन अनिल कुछ भी नहीं बोला। उसके आँखों से, उसके मुंह से एक भी वर्ड नहीं लिखा निकला। I smiled at Anil in my most appealing way and the smile came by itself without my effort. तो यहाँ पे हरी सिंह क्या बोलता है कि मैंने बहुत प्यारी सी क्या की, स्माइल दी अनिल को, और इस बार जो मेरी स्माइल थी वो कोई एफर्ट से नहीं आई थी, विदाउट एफर्ट आई थी। वो भी समझ चुका था, हरी सिंह भी समझ चुका था कि अनिल जो है एक बहुत अच्छा आदमी है। वो मुझे उसको क्या हुआ, एहसास हुआ कि मेरे लिए अगर मैं एजुकेटेड हो जाता हूँ तो मैं तो इससे बहुत ज़्यादा पैसे कमा सकता हूँ। तो मैं चोरी करके जो जा रहा हूँ, इस इसके बाद मैं कितने दिन, मतलब इस चोरी से मैं कितने दिन गुजार सकता हूँ अच्छे से, एक सप्ताह दो सप्ताह। लेकिन अगर मैं अनिल से पढ़ाई लिखाई सीख लूँ तो मैं आराम से इससे भी ज़्यादा पैसा कमा सकता हूँ। तो एजुकेशन से जो है लोगों की लाइफ सुधर सकती है, ठीक है ना। तो ये बहुत प्यारी सी स्टोरी है, आप इस स्टोरी को अच्छे से समझिए, अच्छे से जानिए। अगर आपको कहीं पे भी कोई डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स पे ज़रूर से ज़रूर कमेंट कीजिए। तो आज के लिए इतना ही। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में जो है मिलेंगे अनिल के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के साथ, जो भी स्टोरी है हमारी the thief story के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस क्वेश्चन आंसर के साथ मिलेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको पसंद आया हो मेरी वीडियो, अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप ज़रूर इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के बीच एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।